महेश्वर पोचें बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा से रेजिडेंट आइटाप प्रभू पठेरिया ने खास बाचित की इस दौरान वीडी शर्मा ने दावा किया है कि प्रदेश की जनता को बीजेपी सरकार पर विश्वास है और मुख्यमंत्रे शेवरा सि साथ हैं भारती जनता पार्टी के पदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा जो चुनावी यात्रा पर निकले हुए हैं तो वीडी सर्मा से पजने की कोशिच करते हैं कि आखिर मध्य प्रदेश के इन उप चुनाव को लेकर क्या नफज कह रही है जनता की सर्मा जी बहुत बहु मात्र चुनावी दोरा नहीं है भारती जंता भारती में प्रवाज से कमारा पद्दती का बढ़ायशा है और यही एक आधार बनता है संगठन काम के विस्तार और सुद्रडी गरण का तो हम लगाता है करती ही रहते हैं यह बिल्कुल ठीक है कि वाइल एक्षन इस चित्र में ह तो चुनाव की तैयारी भी हम व्यापक तबवर संगठन तंतृ ओम्जबीक करते हूं कि हम लोग कहते हैं और में करते ही हर समाज वर्ग उन गरीब कल्याण की युदनाओं के साथ मध्यप्रदेश के अंदर मन्य मुक्यमंद्री सिवराज सिंग चुहान के नितरतों में जनता हमारी इस बात को लेकर के जानती है कि अगर मध्यप्रदेश का और देश का वहिस्त रक्षित है तो मन्य नरिन्द मोद की और सिवराज सिंग चुहान के नितरतों में हैं इसलिए ये हर प्रकार से जनता आज भारती जनता पार्टी के साथ खड़ी है वो जनता इस बात को एसास करती है शर्माजीब कोरोना आया था दो लहरें कोरोना के यह बड़ा नुकसान हुआ है प्रदेश को इस को इस को लेकर कही नहीं सरकार की जब कोरोना मेनेजमेंट यह रादिनतिक दल भारती जनता पारटी जैसा बड़ा दल उसका प्रबंदन है कोरोना को लेकर कहीं नहीं कुछ लोगों के मनमें संका सवाल हैं वो उटते हैं देखिए मेरा है समाना है कि कोरोना के संबंद में इस देश के अंदर ये दुनिया जानती है कि माननी प्रधान मंतरी मोदी जी की नितरत में जिस प्रकार से काम हुआ और मद्यप्रदेश के अंदर मानी मुख्यमंत्री ने तो सपती कोरोना के उसमें ली और जिस प्रकार से मानी मुख्यमंत्री ने काम किया दिन रात एक करके और कोई गरीब भूंका इस देश के अंदर नहीं रहेगा इस प्रदेश के अंदर नहीं रहेगा तो बहतर काम अगर किसी ने किया तो वारती जंता परटी के सरगार ने किया चाह के अंदर के अंदर हो आपने देखा होगा मध्यप्रदेश के अंदर तो किस प्रकार से हमारे कारکरताओं से लेकर करके सरकार के समनवे के वहां के शाध्र क्राइसिस क्राइसे मेंस्वें ज्स ने बहुतर् प्रबंदन के साथ काम किया ये केबल मध्यप 5 sera्देश नहीं अन्य राज्जियों नहीं भी इस प्रदान मंतरी जी ने भी कहा कि बहतर मेनेजमेंट क्राइसिस मेनेजमेंट जो गाउं गाउं के अंदर हमने संगठन सरकार के साथ मिलकर के तह किया संगठन की में पुमिका उसमें थी और आज है आज हम स्वास्त स्वेम सिबक हर बूत पर खड़े कर रहे हैं एक डॉक्टर एक माहिला कारकरता एक कारकरता अमारे इस प्रकार की हमारी टीमें बन करके प्रस्रेक्षिण चल रहे हैं तो मेरा इसा मंना है कि इस दिसा पर नुकसान हुए लोगों का सरकारी नौकरियां नहीं निकल रही है ऐसी समस्चा जो युवाओं के सामने खड़ी हैं उनको कैसे एड्रेस करें उन मुद्दों पर भी काम भारती जंता पार्टी के सरकार बहतर तरीके से कर रही है चाया मानी प्रधानमंत्री जी के दौरा इसकेल और इन सारी चीजयों को लेकर के आत्म निर्वर भारत का जो नारा दिया है इसको जमीन पर उतारना चोटे चोटे काम करने वारी लोगों को मदद करना यह एक बड़ा अभिहान आत्म निर्वर भारत और मध्यब्रदेस का यही लोगों को इन सारी चीजों से बचा करके रोजगार के साधनों की लुपत कराएंगे और बाकी जो जरुवत हैं उनको भी माननी प्रधान मंत्री जी मुझे रखता है कि बहुत गंभीरता के साथ इन सारे मुद्धों पर देश के अंदर काम कर रहा है एक सवाल बार बार उड़ता है वीपश की तरफ से भी बातें उड़ती हैं कि मुखमंत्री बदलेगा मुखमंत्री बदलेगा तो क्या यदि इतने अच्छे काम हो रहे हैं तो क्या प्रधिश अद्ध्यश के नातिवीडी सर्मा जी ये कह सकते हैं कि 2023 को चुनाओ शिवराज थे मैंने का ना पब्लिक लीडर नहीं थे लेकिन गलती से बठा दिया था कॉंग्रेस ने किनी कानद से बठाया होगा जो भी होंगे मुझे नहीं पता यह उनका अंदर का महमला है लेकिन अब फड़ फड़ा रहे हैं तो क्या करेंगे मध्यप्रदेश के अंदर मानी सिव मेरा सवाल है कि 2023 के नेतर लगा रहे हैं कि आपकी यात्रा हूँ या जो तरह दिस इंद्या कि बागी केंद्री मत्रों की चंदा वसूली करते रहे हैं कॉंग्रेस का काम बसूली करना ही रहा है तो जिसकी रही भावना जैसी प्रभ मूरत देखी तिन तेसी तो दिगविया सिंग की मैं तो कहता हूँ कि इन्होंने क्या नहीं किया है इनका जब सासन कालता तब तो जिनता नों खाड़के भेंका है इनको इसलिए यही आरुप ल करते हैं वो तो सेना के सर्जिकल स्ट्राइक होती है तो यह पूछ लेते हैं कि प्रूफ क्या है कि सर्जिकल स्ट्राइक होई इनसे बड़ा देश द्रोही मतलब मैं किसी को देश द्रोही कहना नहीं चाहता लेकिन यह जो भावना यह देश द्रोही जैसी भावना है कि सेन साथ अंकवादी के घर दिविया सिंग बैटने के लिए गए थे और बाद में मानी सरवोच चनयाय लेने फांसी की सजादी यह साथ अंकवादी यह क्या जब आप देंगे क्या लोगां से पूछेंगे निकी बात मुझे तो आसिर होता कि आप लोग भी ऐसे लोगों को कैसे इतना हम लोगों के सामने बार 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 लेकर के आती हो यह मुझे भी थोड़ा सा आसिर होता है इस बात पर दन्यवाद शर्मा जी जो जिनका कहना है कि मदब देश में शिवराज सरकार बहुत बहतर काम कर रही है और उप चुनाओं में उनको दिख रहा है कि भारती जनता पार्टी के कार्करताओं के फोच चल रही है और वो यहां पर तरह तरह के कई कार्यक्रमों भी शामिल होंगे कैमरा पर्शन अर्विन साहो के साथ प्रभू पटेरिया इंडिया नीज महेश्वर